नमस्कार दोस्तों, Sarita ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो आज हम ये देख सकते हैं, बड़े साइज़ का तीन आलू हमने लिया है। इसको हमने छील लिया है, छील के हमने अच्छे से धो लिया है। देख सकते हैं इसका छिलका हमने उतार लिया है। और ये हम आज आलू का स्नैक्स बनाएंगे। जब भी आप बनाइएगा इसको आलू जो है बड़े साइज़ का लीजिएगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो इसको हम आलू को काट लेते हैं। आलू जब बड़े साइज़ का रहेगा ना तभी स्नैक्स लंबे लंबे बनेंगे और अच्छे बनेंगे। तो आलू को हम काट लेते हैं पीसेस में। देखिए किस तरह हम काट रहे हैं। ये जिसके पास मशीन हो मशीन से काट ले, जिसके पास मशीन नहीं है वो ऐसे चाकू से भी काट सकता है। तो हम आप लोग को चाकू से ही काट के दिखा रहे हैं। तो देख सकते हैं इस तरह से ऐसे पतले पतले स्लाइस में हम इसको काट लेंगे। इस तरह देख सकते हैं कितने आराम से कट गया और कितने अच्छे कटे हैं। तो इसी तरह हम सारे स्नैक्स को काट लेंगे आलू को। देख सकते हैं हमने काट लिया सारे आलू को। इसको हम दो से तीन बार पानी से अच्छे से धोएंगे, जो कि इसमें का जो आलू का चिपचिपापन है वो निकल जाएगा। और जब तक ये पानी जो है एकदम क्लीन ना हो जाए साफ़, तब तक हम इसको धोएंगे अच्छे से। ये देखिए अभी तक ये तो पहले ही पानी से धो रहे हैं। इसको अच्छे से धोना है दो से तीन पानी तक। तो देख सकते हैं अच्छे से हाथ से मल मल के आप लोग धो लीजिएगा इसको। तो इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। बच्चे इसको बहुत मन से खाते हैं, तो आप लोग अपने घर में ज़रूर बनाइएगा। ये बाहर से ख़रीदने से अच्छा है आप लोग घर में बनाइए। देखिए हम अब इसको दूसरी बार धो रहे हैं। आलू को अच्छे से धोना बहुत ज़रूरी है, तो आप लोग आलू को बहुत अच्छे से धो लीजिएगा काटने के बाद। देखिए कितने अच्छे से हम धो रहे हैं, पानी भी एकदम साफ़ हो चुका है। ये तीसरी बार धो रहे हैं हम। अब ये हम आलू धो लिए हैं पूरा। तो अब इसको हम एक कॉटन का कपड़ा लेंगे, कोई तौलिया, कोई रुमाल, कुछ भी, तो उससे हम इसको, इसके पानी को हम अच्छे से सुखा लेंगे। इस तरह कोई कपड़ा लेके उस कपड़े पे डाल के इस तरह आप उसको सुखा लीजिएगा। पानी इसमें का एकदम सूख जाना चाहिए।
इसी तरह सुखा लीजिएगा आप लोग ये पानी। तो देखिए हमने सारे आलू को अच्छे से पानी आलू में का सुखा दिया है। और इसमें हम अब अरारोट पाउडर डालेंगे। अरारोट पाउडर नहीं हो आप पे तो आप लोग चावल का आटा भी डाल सकते हैं, मैदा भी डाल सकते हैं। तो हमने अरारोट पाउडर डाला है, इसको डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसको। इस तरह हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं, इस तरह से अच्छे से कोट हो जाता है इसमें। ये थोड़ा अभी कम लग रहा है तो इसको हम थोड़ा और डाल देंगे। अभी अच्छे से हो गया है, देख सकते हैं आप लोग, एकदम पूरा अच्छे से कोट हो गया है अरारोट पाउडर। तो उधर हमने गैस ऑन कर दिया है और हमने रिफाइंड ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए। अगर इसमें कुछ लगा रह जाए ज़्यादा कॉर्नफ्लोर तो इसको, अरे अरारोट पाउडर तो इस तरह से आप लोग छान के भी डाल सकते हैं, या फिर हाथ के, हाथ से ऐसे से, हाथ से ऊपर से हिलोर हिलोर के जैसे उठा उठा के डाल देना, तो बचा हुआ सारा नीचे रह जाएगा। देखिए तेल गरम हो, रिफाइंड गरम हो गया है, और इसे हम डाल देंगे। तो एक बार में जितना आएगा उतना ही डालिएगा आप लोग। इसको ज़्यादा ऊपर तक मत, ज़्यादा मत भरिएगा, नहीं तो ये अच्छे से पकेगा नहीं। इसको अच्छे से अंदर तक भी पकाना है। देखिए इसमें कलर आने लग गया है। तो अब इसको हम हाफ कुक करें हैं, आधा फ्राई कर रखे हैं। अब इसको निकाल लेते हैं। इसको निकालने के बाद हम दूसरी बार का डाल देंगे। ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो फिर इसको दोबारा फ्राई करेंगे, तो इसमें थोड़ा क्रंचीपना आएगा, क्रंची क्रंची लगेगा थोड़ी। तो देखिए हम दूसरी बार का डाल दिए हैं और इसको निकाल देते हैं। ये ठंडा हो जाएगा, फिर इसको दोबारा तलेंगे। तो देखिए हमने एक बार इसको कर रखा था फ्राई, दूसरी बार कर रहे हैं। इस तरह अच्छे से फैला के और अलट पलट के आप लोग इसको अच्छे से पका लीजिएगा।
देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। तो इस तरह आप लोग भी बनाइएगा ज़रूर। तो ये बन चुका है। अब हम प्लेटिंग करके दिखाते हैं। देखिए कितना अच्छा बना है। ये देखिए, ये एकदम अंदर तक पक गया है, एकदम बिल्कुल कच्चा नहीं है। सॉस के साथ, tomato sauce, green chilli sauce, किसी भी सॉस के साथ आप लोग खा सकते हैं। देखिए ये अंदर तक एकदम जैसे खोखलापन हो गया है, क्रंची क्रंची हो गया है। देखिए पक भी गया है, अच्छे से दिख रहा है। तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।